नमस्कार, मैं Drshradhavasisht आपका हमारे YouTube channel sabkishiksha में बेहद स्वागत करती हूँ। आपके हमें बहुत सारे कमेंट्स मिल रहे थे कि मैम आप central school के बारे में क्यों नहीं बताती, आप हमें central school यानी कि kendriya vidyalaya admission के बारे में बताइए। तो आप ही के लिए और आपकी ही के कहे अनुसार हम आपके लिए लेके आ रहे हैं central school admission के बारे में जानकारी। हम आपके लिए सारी जानकारी लेकर आएंगे कि central school यानी kendriya vidyalaya का मतलब क्या होता है, किन बच्चों के एडमिशन हो सकता है, किन किन कक्षाओं में एडमिशन हो सकता है, एडमिशन प्रक्रिया किस प्रकार की होती है, एडमिशन कब से शुरू होगा, फॉर्म्स कब से निकलेंगे, फॉर्म्स कैसे भरे जाएंगे, कैसे हमें फॉर्म भरना होगा, पूरी जानकारी हम आपके लिए लेके आने वाले हैं central school admission यानी केन्द्रीय विद्यालय दाखिला के बारे में। हम कोशिश करेंगे जिस तरह हम EWS admission के बारे में जानकारी दे रहे हैं, हम central school admission के बारे में भी वैसे ही जानकारी दें। लेकिन हम आपको यह बात कहना चाहेंगे कि एक अवधारणा है, एक मिथ है लोगों में कि central school में एडमिशन तो उन्हें ही मिलता है जो सरकारी कर्मचारी होते हैं, यानी कि जो गवर्नमेंट जॉब कर रहे होते हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। central school में कोई भी एडमिशन ले सकता है। कोई भी बच्चा अगर central school के द्वारा बताए गए मापदंडों यानी कि वो एज क्राइटेरिया बताते हैं, अगर उस क्राइटेरिया, उस एज क्राइटेरिया के अंडर आपकी एज आती है और आप फॉर्म वैसे भरते हैं और वैसे ही दस्तावेज डॉक्यूमेंट जोड़कर फॉर्म भरते हैं, तो किसी भी बच्चे का central school में एडमिशन हो सकता है। हाँ, एक बात है कि central school admission के समय थोड़ी सी प्रायोरिटी कुछ बच्चों को दी जाती है, यानी कि कुछ ऐसे केसेस ऐसे होते हैं जहां पे एडमिशन कुछ बच्चों का पहले होता है, उसके बारे में भी हम आपको जानकारी देंगे। लेकिन हम आप सबको कहना चाहेंगे कि central school admission प्रक्रिया के बारे में जल्द ही हम ढेर सारी जानकारी आप सबके लिए लेके आ रहे हैं। इसीलिए हमारे YouTube channel sabkishiksha को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए और जल्द मिलते हैं और जानते हैं central school admission प्रक्रिया के बारे में। अब मुझे Drshradhavasisht को इजाजत दीजिए। नमस्कार।